दोस्तों हमारे वीवर है उनका बार बार कमेंट आता रहा कई लंबे समय से कि जानना चाहरे थे कि हाइड्रोजन परक्साइट को बालों पर लगाया जा सकता है नहीं लगा सकते हैं कई लोग लगा रहे हैं बालों को लाल करने के लिए तो क्या है इसके पीछे का कारण और क् आपको यूज करना चाहिए समझते इस वीडियो में तो वीडियो को आप पूरा देखें जिससे आपको समपुर्ण करें मिल सके दोस्तों हाइड्रोजन पर उपर में वीडियो बना चुका हम पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो है कि क्या होता है कहा का इस्तिमाल करना क्य जो भी तो आप उसमें हैड्रोजन परॉक्साइड लगा के रखो एक दूगंटे उसमें भीगो के रखो बालों को तो बाल का कलर लाल हो जाता है तो पहले समझते हैं कि यह ऐसा होता क्यों है दोस्तों जब भी किसी कोई व्यक्ति अपने बालों में हैड्रोजन परॉक्सा होती है तो यह थोड़े सा क्या बुलबले छोड़ता है तो हाइड्रोजन परक्साइड क्या करता है कि यह जो है टाइरोजनेज टाइरोजनेज एंजाइम को डैमेज करता है ठीक है अब यह टाइरोजनेज क्या होता है हमारे बालों में पाया जाने वाला एक वाला बोलने च के क्लर के लिए ऐस्क्न के कलर के लिये लेनिन प्रेड्यूस जहां से होता ''με्लेन और незри के जहां से होमेका मैलन एक पिग्मेंट है जो कि आपके बालों के कलर और आपकी इसके कलर को डिसाइड करता तो जब यह कि मैलनिन की कॉंट्रेक्ट में या बोलने चाहिए कि तायरोजन के कॉंट्रेक्ट में हाइड्रोजन परक्साइड आएगा तो डैमेज होयागा और उसका कलर क्या होगा फैड होयागा मतलब कि जो बाल है वो ग्रेस हो जाएंगा वाइट होने लगें ठीक है ब्राउन तो तो इसका कोई स्टड़ी नहीं कि आप करो या नहीं करो देखो वो तो एक उसका साइड इफेक्ट बोल सकते हैं तो साइड इपक्त के अदर ग्रॉस के नदर उस एंजाइम टाइरोजनेस को यह डेमेज कर रहा है तो लगाने के लिए ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है लेकिन ना लगाने तो ज्यादा बहतर है क्योंकि तो यह है क्या इसका कारण की भाई यह बालों का कलर लाल क्यों कर देता है तो आप समझ कर लोगी कोई ऐसे को साइने पिस्टडी नहीं कि आपको लगाना चाहिए नहीं लगाना चाहिए बहुत सारी कंपनिया हेर कलर बना रही है पागल नहीं यह थर्वाइस वह हैड्रोजन परक्साइड पकेट में भर बर के पेकर के बेच ती मार्केट में ठीक है स शीवम तो मैं विलता हूँ अगले बिन दोस्तों जाहिए बंदे मात्राव